So hello friends, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं mind lustur website के बारे में। तो mind lustur website एक बहुत ही जेन्युइन वेबसाइट है। इस पर आपको बहुत सारे कोर्स अवेलेबल है जिसको आप फ्री में इनरोल करके और वहाँ से अपना सर्टिफिकेट फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये हमारा जो mind lustur website है इस पर हम कोर्स इनरोल कैसे करेंगे, साथ ही साथ हम सर्टिफिकेट कैसे गेट करेंगे। तो हम आपको इस वीडियो में लाइव दिखाएंगे कि आपको कैसे रजिस्टर्ड करना है, सर्टिफिकेट कैसे गेट करना है, सारे प्रोसेस आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताया जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको ये वाला वेबसाइट ओपन करना है। इस वेबसाइट का लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा देंगे, आप वहाँ से जाके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। अब आपको क्या करना है, इस वेबसाइट पे आने के बाद सबसे पहले साइन अप करना है। तो साइन अप करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है इस साइन अप वाले ऑप्शन पे। तो साइन अप वाले ऑप्शन पे, इस साइन अप वाले ऑप्शन पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे, ये हमारा साइन अप का ऑप्शन दिख रहा है, तो इस पेज पे हमको क्लिक करना है। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे हमारे सामने एक नया पेज खुलेगा जो इस टाइप का होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देखिए आपका क्या पूछा जाएगा, your name, your email, your password और कंफर्म पासवर्ड। तो आपको सबसे पहले अपना नाम फिल करना है, फिर ईमेल आईडी, फिर एक पासवर्ड बनाना है। तो चलिए हम आपको एक फिल करके दिखाते हैं डेमो। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपना नाम फिल करना है। जैसे मेरा नाम देव कुमार शर्मा है तो मैंने अपना नाम फिल कर दिया। फिर आपको यहाँ पे ईमेल आईडी फिल करना है, तो आपको अपना ईमेल आईडी जो है वो फिल कर लेना है। तो मैंने एक ईमेल आईडी ऐसे जनरली फिल कर लिया। अब आपको यहाँ पे पासवर्ड बनाना है, तो आप पासवर्ड कोई भी बना सकते हैं। जैसे मैं पासवर्ड बना लेता हूँ, कोई भी जनरल वर्ड का आप पासवर्ड बना सकते हैं। जैसे मैं पासवर्ड इस टाइप का बना लेता हूँ। जो पासवर्ड आप यहाँ पे डालेंगे इस बॉक्स में, वही पासवर्ड आपको नीचे वाले इस बॉक्स में भी फिल करना है। तो जनरली जो मैंने पासवर्ड वहाँ पे डाला है वही पासवर्ड हम इस बॉक्स में यहाँ पे फिल कर देते हैं। पासवर्ड फिल करने के बाद अब आपको यहाँ पे साइन अप नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप साइन अप नाउ पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो जाएंगे। अब हमने इस पर क्लिक करके हमने सक्सेसफुली यहाँ पे रजिस्टर्ड कर लिया है। अब आपको क्या करना है, जैसे ही आपका साइन अप हो जाता है उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही हम लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अब हमारे सामने नया पेज ओपन होगा। तो इस पेज में आप देखिए आपको क्या पूछा जा रहा है, लॉगिन करने के लिए आपको ईमेल आईडी एंड पासवर्ड जो आपने अभी बनाया हुआ है, तो आपको वो लॉगिन आईडी और पासवर्ड यहाँ पे फिल कर देना है। तो चलिए हम इसको फिल कर देते हैं। तो मैंने अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड यहाँ पे देखिए फिल कर दिया हुआ है। ये हमारा पासवर्ड या यहाँ पे लॉगिन आईडी यानी ईमेल आईडी जो आपने डाला है। उसके बाद आपको यहाँ पे रिमाइंड रिमेंबर मी पे क्लिक कर देना है, या जनरली आप लॉगिन पे क्लिक करके भी लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे रिमेंबर मी पे क्लिक करके और फिर यहाँ पे लॉगिन कर दूँगा।
तो मैं यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैंने लॉगिन पे क्लिक किया, अब ये मेरा सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका है। अब लॉगिन हो जाने के बाद आपको देखिए बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे। तो लॉगिन जब आपका आईडी हो गया है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा जिसमें फ़ोटो टाइप का कोई कुछ ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है इस वाले ऑप्शन पे। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे, अब आपको देखिए कुछ इस टाइप का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो मैंने अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है, इसलिए यहाँ पे इनकम्प्लीट का ऑप्शन नहीं दिखा रहा है। तो अगर आपने अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं किया हुआ है तो आपको यहाँ पे इनकम्प्लीट का ऑप्शन दिखाएगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, पर्सनल इन्फो पे जाना है और इस पे जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना, यहाँ पे देखिए अपना नाम, फिर gender, country, date of birth, type of student and work type यहाँ पे फिल कर देना है। फिर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन भी होगा, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे एडिट इन्फो में जाके बता देता हूँ। जैसे ही आप एडिट इन्फो में जाएंगे, आपको देखिए पहले फर्स्ट नेम चूज करने को बोलेगा, फिर सेकंड नेम, फिर जेंडर, फिर कंट्री, फिर आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करना होगा और उसके बाद नीचे में आएगा आपका जॉब टाइप का, यानी किस टाइप का जॉब है आपका। फिर यहाँ पे फील्ड वर्क ऑफ स्टडी, इस पर आपको अपना जो भी है वो सिलेक्ट कर लेता है। जैसे कि हमने इंजीनियरिंग सेलेक्ट किया हुआ है, इसमें बहुत सारे ऑप्शन भी है, तो जनरली मैंने इंजीनियरिंग सेलेक्ट किया हुआ है। अब आपको यहाँ पे देखिए दिख रहा होगा ऐड फाइल्स का, what education field are you interested, यानी किस फील्ड में आप इंटरेस्टेड है। तो मैंने यहाँ पे साइंस सेलेक्ट किया हुआ है, फिर नीचे में मैंने इंजीनियरिंग सेलेक्ट किया हुआ है, मैथमेटिक्स सेलेक्ट किया हुआ है। तो जिसमें आप इंटरेस्टेड है उसको सिलेक्ट कर लेंगे और सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना होगा, सेव इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना होगा। तो हमने यहाँ पे सेव इन्फॉर्मेशन पे क्लिक कर लिया। अब जैसे ही सेव इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे, अब आपको देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ गया होगा अपडेट सक्सेसफुली, यानी आपका ये जो अपडेट था वो सक्सेसफुली हो चुका है। तो अब ये हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है, फिर से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये जो हमारा प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जनरली मैं क्या करता हूँ, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और उसके बाद आपको देखिए एक नीचे में ऑप्शन होगा सेटिंग का, तो आप इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाएंगे। तो हम इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। अब देखिए आपको यहाँ पे आपका नाम दिखा रहा होगा, फिर आपका ईमेल आईडी यहाँ पे शो कर रहा होगा। तो इस ऑप्शन में आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रोफाइल, अ, पिक्चर अपडेट पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर अपडेट पे क्लिक कर लूँगा। उसके बाद आपको क्या करना है, अपना एक प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पे अपलोड करना है। तो मैं यहाँ पे, यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा होगा ड्रैग फाइल का, तो इस पर आपको क्लिक करके और एक पिक्चर यहाँ पे सेव करना है। तो जनरली मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ पे, अ, पिक्चर एक सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक प्रोफाइल पिक्चर सेलेक्ट कर लिया, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा सा साइज़ में लार्ज दिख रहा है।
तो यहाँ पे आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दे रखा है टूल का, इससे आप क्या कर सकते हैं, इसको स्मॉल या लार्ज कर सकते हैं। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये आपका प्रोफाइल जो है वो छोटा हो जाएगा। और फिर यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, अपडेट प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप अपडेट प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक करेंगे आपका प्रोफाइल पिक्चर अपलोड सक्सेसफुली हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका प्रोफाइल पिक्चर क्या हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोफाइल पिक्चर सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा। अब प्रोफाइल पिक्चर सक्सेसफुली अपडेट हो जाने के बाद इसके बाद आपको क्या करना है, इस होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब देखिए आपका प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पे सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोर्स इनरोल करेंगे और साथ ही साथ देखेंगे कि कोर्स इनरोल का क्या प्रोसेस है और उसमें कैसे हम सर्टिफिकेट गेट कर सकते हैं। तो चलिए हम कोर्स का प्रोसेस आपको बताते हैं। अब आपको क्या करना है, जो वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ था उस वेबसाइट के लिंक को आपको क्या करना है, यहाँ पे लाके पेस्ट करना है या उसको फिर से ओपन करना है। तो मैं यहाँ पे लाके पेस्ट करके और यहाँ पे फिर से कंटिन्यू करता हूँ। अब जैसे ही आप उस वेबसाइट से यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारे कॉलेज में जो कोर्स अवेलेबल कराया गया है वो कोर्स ये वाला है, I S O nine thousand one quality management systems. यानी इस कोर्स को हम लोग को करना है। इस कोर्स का रिव्यू बहुत अच्छा है, यहाँ पे कोर्स का रिव्यू देख सकते हैं। ये कोर्स का जो रिव्यू रिव्यू यहाँ पे वो अप्रोक्स फाइव के आसपास है, यानी फाइव आउट ऑफ फाइव के आसपास है, यानी ये कोर्स काफ़ी बेटर है। इस कोर्स में ये कोर्स जो है वो साइंस पे, मतलब ट्रैक इसका साइंस है, लेसन इसमें थर्टी सिक्स लेसन है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे for free certification after complete the course, यानी कि अगर आप फ्री सर्टिफिकेट चाहते हैं तो इसको मतलब आपको ये कोर्स कंप्लीट करने पे आपको एक फ्री सर्टिफिकेट मिलेगा जिसमें आपको कोई भी पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है और आप यहीं से ही सर्टिफिकेट गेट कर सकते हैं। मैं आपको लाइव यहाँ पे एक लाइव यहाँ पे एक सर्टिफिकेट भी गेट करके दिखाऊंगा जो जिसमें केवल एक ही लेसन है, जो एक इजी कोर्स था। जनरली मैंने वो सर्टिफिकेट गेट करने के लिए इनरोल किया हुआ था। तो आपको इस वेबसाइट पे आना है। अब देखिए मेरा यहाँ पे क्या दिखा रहा होगा, आपको रिज्यूम कोर्स दिखा रहा होगा। ऐसे जब आप इसको लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पे स्टार्ट कोर्स का ऑप्शन आएगा, तो आप स्टार्ट कोर्स पे क्लिक करेंगे। मैंने पहले ही इसको स्टार्ट कर लिया था। अब मैं क्या करूँगा, इस रिज्यूम कोर्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। तो जैसे ही मैंने रिज्यूम कोर्स पे क्लिक किया, अब यहाँ पे एक नीचे में स्क्रॉल करेंगे इसको, जैसे जैसे स्क्रॉल करते जाएंगे नीचे में आपको ऑप्शन दिखते जाएगा। अब देखिए आपको इस टाइप का ऑप्शन दिख रहा है। तो देखिए इसमें आपको क्या दिख रहा है, लेसन लिस्ट थर्टी सिक्स लेसन, यानी इस ये जो कोर्स है इसमें थर्टी सिक्स लेसन है। आप देख सकते हैं कि हर एक वीडियो का ड्यूरेशन ड्यूरेशन भी जो है वो five minute, five minute, fourteen minute, ten minute, यानी काफ़ी छोटे छोटे वीडियो हैं जिसको आपको आसानी से ईजिली कम्प्लीटली वॉच कर लेना है। तो यहाँ पे टोटल थर्टी सिक्स वीडियो है।
यहाँ पे टोटल आपको 36 वीडियो देखने को मिल जाएंगे। अब देखिए इसमें रूल क्या है, कैसे वीडियो को वॉच करना है। तो जैसे मैं क्या करता हूँ, ये फर्स्ट वाला वीडियो ओपन करता हूँ, ये फर्स्ट वाला वीडियो मैं ओपन करता हूँ। तो मैं यहाँ पे फर्स्ट वाला वीडियो ओपन करूँगा, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया, अब देखिए आपके सामने थोड़ा सा इसको स्क्रॉल करेंगे ऊपर की तरफ, तो ये वीडियो यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये वीडियो आपको यहाँ पे शो हो रहा है। तो ये यूट्यूब का जो सेक्शन आपको दिख रहा है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है या इसी पे क्लिक कर
Hi there and welcome to Atoll.
मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे इसको म्यूट कर लेता हूँ। अब देखिए आपको ये कोर्स प्ले हो रहा है। अब आपको क्या करना है कि इस कोर्स को कम्प्लीटली वॉच करना है। जैसे मैंने ये लेसन क्या कर लिया था, यहाँ पे लेसन प्रोग्रेस कम्प्लीटली यहाँ पे देख सकते हैं ब्लू हो चुका है, आपका वाइट दिखाएगा, बट हमने इसको कम्प्लीटली वॉच कर लिया था तो इसलिए ये क्या दिखा रहा है, ब्लू दिखा रहा है। तो आपको इसको क्या करना है, यहाँ पे आप सेटिंग में जाके इसके जो प्लेबैक स्पीड है इसको नॉर्मल ही रहने देंगे। अगर आप इसका स्पीड बढ़ाते हैं तो फिर आपका लेसन प्रोग्रेस जो है वो कम्प्लीटली नहीं हो पाएगा, इसलिए आपको इसमें छेड़छाड़ नहीं करनी है। और दूसरा, आप इसका क्वालिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, क्वालिटी जो है यहाँ पे क्वालिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं, उसके फ़र्क नहीं पड़ने वाला। बट वीडियो का जो स्पीड है वो स्पीड नॉर्मल ही रहना चाहिए, इसको ज़्यादा या कम कम ज़्यादा नहीं करना है। अब रूल सेकेंड क्या है कि आपको वीडियो को सब सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा ही वॉच करना है। यानी वीडियो को अगर आप सिक्सटी परसेंट वॉच करते हैं, जैसे कि मान लेता हूँ मैं कि ये वीडियो जो है, ये वीडियो फाइव मिनट का है, आप इसमें टू मिनट वॉच करके वीडियो छोड़ देते हैं तो वो आपका काउंट नहीं होगा, क्योंकि आपको टोटली सेवेंटी फाइव परसेंट या एटलीस्ट उससे ज़्यादा काउंट कंप्लीट करना पड़ेगा। यानी अप्रोक्स फोर मिनट के आसपास इस वीडियो को कम्प्लीटली देखना होगा। तो उससे अच्छा है कि फाइव मिनट आप कम्प्लीटली देख लें, ताकि ये वीडियो हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाए और इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं हो। जैसे ही आपका ये वीडियो कंप्लीट वॉच हो जाता है तो ये आपका जो लेसन यहाँ पे मेरा पहले से ही ग्रीन दिख रहा है, ये आपका टोटली ग्रीन टोटली ये ब्लू हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही आपका लेसन फर्स्ट कंप्लीट हो जाएगा, आपको क्या करना है, लेसन सेकेंड को ओपन करना है और जैसे मैंने इसको बताया वैसे ही आपको इस लेसन को कंप्लीट वॉच करते जाना है। आप जब चाहें तब इसको ओपन करके आप इसको स्टार्ट करके और अपना वीडियो वॉच कर सकते हैं। बट ध्यान रखना है प्लेबैक स्पीड को कम या ज़्यादा नहीं करना है। जो आपका स्पीड नॉर्मल में है उस नॉर्मल ही रहने देना है। अगर आप ज़्यादा करते हैं तो आपका जो वॉच टाइम है वो काउंट नहीं होगा। अब उसके बाद ये टोटल वीडियो अगर आप देख लेते हैं तो आपको गेट सर्टिफिकेट का ऑप्शन मिलेगा। तो चलिए मैं आगे का प्रोसेस थोड़ा सा बताता हूँ।
इसके बाद आपको क्या करना है, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर से प्रोफाइल वाले पे। इस प्रोफाइल वाले पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे माई कोर्स वाले ऑप्शन पे जाएंगे। माई कोर्स पे आपको क्लिक करना है। माई कोर्स पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको ऐसा एक पेज दिखेगा। देखिए आपका जब ये 75% या उससे ज़्यादा कंप्लीट हो जाएगा तो आपको ये सारे ऑप्शन खुल जाएंगे, यानी गेट सर्टिफिकेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो जनरली मैंने इस कोर्स में यहाँ पे 8% कंप्लीट कर लिया हुआ है और मैं अगर बहुत सारे वीडियो का कम्प्लीटली वॉच कर लेता हूँ तो ये मेरा सारा ओपन हो जाएगा, जिससे मैं सर्टिफिकेट गेट कर सकता हूँ। तो अब इस सेक्शन में आपको देखिए एक ऑप्शन दिख रहा होगा शो वॉचिंग डिटेल, यानी कि आपने कितने कोर्स को वॉच किया हुआ है वो वॉचिंग डिटेल आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो यहाँ पे आपको शो वॉचिंग डिटेल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो देखिए मैंने ये फर्स्ट वाला कोर्स 100% क्या कर लिया, वॉच कर लिया हुआ, इसलिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है आपको, इस वाले कोर्स में 100% दिखा रहा है, फिर नीचे वाला भी 100% दिखा रहा है, फिर उसके नीचे 100% दिखा रहा है। यानी जिसको आप सक्सेसफुली वॉच कर लिए 100% वो आपका 100% दिखाएगा। और आपको ऐसे सारे कोर्स को कर लेना है। जैसे आपको एक नीचे में मैं दिखाता हूँ, ये जितने भी दिख रहे हैं ये सारे को क्या करना है, आपको 100% वॉच कर लेना है। वॉच करने के लिए अगर आपको मान लेते हैं वहाँ से ओपन नहीं हो रहा तो आप यहाँ से जाके क्या कर सकते हैं, जैसे मैंने ये कोर्स वॉच नहीं किया हुआ है तो मैं ओपन, ओपन लेसन पे क्लिक करूँगा, इस ओपन लेसन वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। तो ओपन लेसन पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो अब ये ओपन हो चुका है यहाँ पे। और लेसन ओपन हो जाने के बाद आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये वीडियो, अ, स्टार्ट हो जाएगा चलना। अब आप इसको कम्प्लीटली वॉच कर लेंगे। ध्यान रहे वीडियो का प्लेबैक जो स्पीड है वो नॉर्मल ही रहने देना है, नहीं तो आपका सर्टिफिकेट जो है वो लेने में दिक्कत आ सकती है। आप देख सकते हैं जैसे वीडियो चल रहा है तो यहाँ पे देखिए ये जो यहाँ पे ऑप्शन दिख, ये जो नीचे में दिख रहा है ब्लू कलर का, ये देखिए बढ़ रहा है, ये आगे की तरफ बढ़ रहा है, यानी पूरा जो वाइट दिख रहा है ये पूरा ब्लू हो जाना चाहिए। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, वीडियो को कम्प्लीटली वॉच कर सकते हैं। जब ये टोटल इसमें 36 वीडियो है और 36 वीडियो का अगर आप कम्प्लीटली वॉच कर लेते हैं तब आपको कैसा ऑप्शन आएगा, तो फिर से आपको माई कोर्स में जाना है। जैसे मैंने एक कोर्स यहाँ पे वॉच किया हुआ था जो जिसमें एक ही वीडियो था, जनरली मैंने उसको टेस्ट करने के लिए किया हुआ था। तो ये जो कोर्स था इसमें केवल एक ही लेसन था जो नॉर्मल था, एक यहाँ पे लेसन एक था, मैंने इसको कम्प्लीटली वॉच किया था, digital study brand marketing workshop, इसको मैंने वॉच किया था। देखिए यहाँ पे 100% दिखा रहा है, यानी इसको हमने कम्प्लीटली वॉच कर लिया हुआ था। जब आप इसको कम्प्लीटली वॉच कर लिए हैं तो आपको देखिए ये सारे ऑप्शन ओपन हो चुके हैं। जैसे यहाँ पे get, get the premium certificate, update free certificate, update free French certificate. तो आपको ये वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, अपडेट फ्री इंग्लिश सर्टिफिकेट, इस पर आपको क्लिक करना होगा।
इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद देखिए मैंने क्या कर लिया था, यहाँ पे सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लिया था। तो आप यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिख रहा होगा, you have only one time to update your name and you did that. अब देखिए इसका रीज़न क्या है ना कि आपने मान लीजिए कोर्स कंप्लीट कर लिया तो आपको सर्टिफिकेट करने के लिए वो ऑप्शन पे मैंने क्लिक कर लिया गेट का सर्टिफिकेट पे, तो आपको यहाँ पे नाम फिल करना होता है। अपना नाम फिल करके जैसे ही गेट करेंगे आपका सर्टिफिकेट यहाँ पे आ जाएगा। जैसे मेरा ये सर्टिफिकेट यहाँ पे आ चुका है, ये वाला सर्टिफिकेट देखिए मेरा यहाँ पे नाम दिखा रहा है आपको, फिर सर्टिफिकेट नंबर दिखा रहा है। अब मैं इजीली यहाँ से क्या कर सकता हूँ, इस डाउनलोड सर्टिफिकेट एज इमेज या डाउनलोड सर्टिफिकेट एज पीडीएफ पे क्लिक कर सकता हूँ। तो मैं डाउनलोड सर्टिफिकेट एज पीडीएफ पे क्लिक करूँगा और फिर यहाँ पे डाउनलोड अगेन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ, आपको देखिए यहाँ पे ये सर्टिफिकेट आपको दिख गया, ये सर्टिफिकेट कम्प्लीटली डाउनलोड हो चुका है। आपको यहाँ पे नाम दिखेगा और आपका सर्टिफिकेट आईडी भी दिखेगा, आपको बैच दिखेगा, क्यूआर कोड दिखेगा जो जेन्युइन है, डेट दिखेगा जिस डेट को आपने इसको वॉच किया, कंप्लीट किया हुआ है। जैसे मैंने आज ही के दिन वॉच किया है, जैसे एक, एक नौ दो हज़ार तेईस, यानी कि मेरा आज का ये सर्टिफिकेट। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, mind lustur website से ईजिली आप फ्री में अपना सर्टिफिकेट गेट कर सकते हैं। और जनरली जो हमारा वो, वो जो कोर्स है, जो मेन हमारा कोर्स है, माई कोर्स में जाके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाला जो मेरा कोर्स है, ये वाला क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम, इसी कोर्स को हमें कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे शो वाचिंग डिटेल पे जाके और आपको ये जो सब दिख रहा है ना, जैसे मैंने देखिए इस कोर्स को क्या किया था, थोड़ा देर के लिए ओपन किया था तो ये टेन परसेंट कंप्लीट हो चुका था। तो आपको सबको ओपन कर करके और कम्प्लीटली वॉच कर लेना है हंड्रेड परसेंट। जब आप इसको हंड्रेड परसेंट कर लेंगे तो आपका यहाँ पे गेट सर्टिफिकेट का ऑप्शन आ जाएगा और आप वहाँ से इजीली अपना नेम फिल करके अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से इजीली आप क्या कर सकते हैं, mind lustur ऐप से फ्री में कोर्स एनरोल करके और आप सर्टिफिकेट गेट कर सकते हैं। अगर आप कोई और कोर्स एनरोल करना चाहें तो होम में जाके और यहाँ पे, यहाँ पे कोई भी कोर्स का नाम सर्च कर सकते हैं। जैसे इंजीनियरिंग, जैसे मान लेते हैं पाइथन से रिलेटेड कोई कोर्स हो तो पाइथन आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे देखिए पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इस टाइप का बहुत सारे कोर्स आ जाएंगे और यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, स्टार्ट नाउ करके इनरोल कर सकते हैं और आप उसको इजीली एक्सेस करके सर्टिफिकेट गेट कर सकते हैं। तो आपको इसमें केवल वीडियो वॉच करना है। वीडियो वॉच करने के बाद जब आपका सक्सेस सेवेंटी फाइव परसेंट या उससे ज़्यादा वीडियो वॉच हो जाता है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सर्टिफिकेट गेट कर सकते हैं। और ये साइट, ये वेबसाइट हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है। सो आशा करते हैं आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thanks for watching my video.